टूवीलर गाड़ियों के शोरूम में जब इस भारी जोले को घसीटते हुए अंदर लाया गया तो हर कोई हैरान रह गया इस जोले का वजन इतना जादा था कि दो लोग मिलकर भी इसे ठीक से उठा नहीं पा रहे थे आखिर इस जोले में ऐसा क्या था कुछी देर में जोला शोरूम के संचालक की टेबल के पास था और जब इसे खोला गया तो देखिए इसमें से क्या निकला जी हाँ ठीक पहचाना आपने पन्यों में सिक्के भरे थे इनमें एक एक और दो दो रुपे के सिक्कों को अलग-अलग रखा गया था इन्हें यहाँ लेकर आया था आभिजी द्वेदी नाम का ये लड़का जिसे एक स्कूटी खरीदनी थी और उसकी पेमिंट के लिए वो सिक्कों से भरा ये जोला लेकर आया था पर आखिर उसके पास इतना चिल्लर आया कहां से लड़के ने बताया कि उसके दादा जी और पिता जी भी पुरोहित और पुजापाट का काम करते हैं जहां से उन्हें इस सिक्के मिलते हैं वो इन सिक्कों को जमा किया करता था और अब जब उसकी स्कूटी खरीदने की इच्छा हुई तो उसने सोचा कि क्यों ना इसी चिल्डर से इसका पेमिंट किया जाए अभिजीत ने बताया कि इस सिक्के कुल 25,000 रुपे हैं दरसल अभिजीत ने सिक्के लाने से पहले ही शोरूम संचालक से बात कर ली थी उसने बता दिया था कि वो 25,000 रुपे का चिल्डर देकर पेमिंट करेगा शोरूम संचालक ने भी इसके लिए हामी भर दी जिसके बाद वो सिक्के का जोला लेकर शोरूम आया था शोरूम के संचालक ने बताया कि पहले कभी कोई इतना जादा चिल्लर लेकर गाड़ी खरीदने नहीं आया है अभी अपन होंडा एक्टिवा शिर्जी अभी ले रहा है वो गाड़ी तक कोई ग्रहक नहीं आया है खैर पेमेंट के बाद अभी जीद को उसकी पसंद की गाड़ी दे दी गई वो काफी खुश नज़र आया 25,000 के चिल्लर से इस कूटी के पेमेंट की ए घटना इलाके में चर्चा का विशे बनी हुई है NBT Online की रिपोर्ट